क्या आपने एक ऐसे इंसान को देखा है जिसके सिर पर दो सींग है? और क्या आपने एक ऐसे आदमी को देखा है जिसके दो दांत हाथी के दांत के बराबर बड़े हैं? और क्या आपने एक ऐसी लड़की देखी है जिसने अपने पूरे शरीर पर tattoo बनवा दिए हैं? दोस्तों, किसी ने सच ही कहा है कि शौक बहुत बड़ी चीज है जिसे पूरा करने के लिए लोग किसी भी हद तक जाने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। जी हां दोस्तों, कुछ लोगों को महंगी गाड़ियों का शौक होता है तो कुछ को महंगी घड़ी या आलीशान घरों का। लेकिन दोस्तों, इस दुनिया में कुछ ऐसे भी लोग मौजूद हैं जिन पर फैशन का मानो जैसा नशा ही चढ़ा हो। जी हां, हम और आप ज्यादा से ज्यादा अच्छा दिखने के लिए सही ड्रेस पहनेंगे, महंगा परफ्यूम लगाएंगे और अच्छे शूज पहनेंगे। लेकिन आज के इस वीडियो में हम जिन इंसानों के बारे में बात करने जा रहे हैं वह फैशन को किसी अलग ही स्टेज पर ले गए, जिनमें से कुछ लोग तो tattoo के इतने शौकीन हैं कि अपनी जान तक दे सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि भला tattoo के लिए कैसे कोई जान दे सकता है, तो आपको ये वीडियो में पता चल जाएगा कि मेरे ऐसा कहने के पीछे क्या रीजन है। इसीलिए दोस्तों, वीडियो को अंत तक जरूर देखें। Number 1, black work. दोस्तों, अब जरा इस व्यक्ति को देखिए। आप भी इसका काला शरीर देखकर सोच में पड़ गए होंगे कि आखिरकार इस शख्स ने ऐसा क्या किया होगा जिससे इसका पूरा शरीर पूरा काला रंग का पड़ गया। क्या ये कोई बीमारी है या पैदाइशी इसका ऐसा ही शरीर है? तो आपको बता दें दोस्तों कि ऐसा कुछ भी नहीं है। दरअसल इन्होंने खुद ही अपने चेहरे को छोड़ पूरे शरीर को काला करवाया। पता नहीं ऐसा करने से उन्हें कौन सी खुशी मिलने वाली थी, पर हर किसी के अलग अलग शौक होते हैं। इसने अपनी 90% बॉडी को सिर्फ ब्लैक पैटर्न से ही कवर्ड करके रखा है। इस स्टाइल को देखते हुए ही इसे ब्लैक वर्क का नाम दिया गया। दोस्तों, इसके साथ ही व्लादिमीर नामक एक शख्स tattoo के अलावा अपनी बॉडी से भी लोगों को अट्रैक्ट करता है। इसकी ऐसी पर्सनालिटी और इसके शरीर पर मौजूद ये काले रंग का अनोखा पैटर्न, दोनों कॉम्बिनेशन इसे अलग ही लेवल पर ले जाते हैं और यही वजह है कि लोग इसे देखने पर बिना तस्वीर लिए रह नहीं पाते। अब आप सोच रहे होंगे कि इसे ऐसी पर्सनालिटी को बनाने में काफी नॉन वेज डाइट का सेवन करना पड़ा होगा। तो दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि ये महाशय वेजिटेरियन है। जी हाँ, 220 पाउंड वजनी ये मॉन्स्टर अपनी डाइट में चीज, बनाना और ब्रेड का सेवन करते हैं। व्लादिमीर ने अपने इतने बड़े बाइसेप्स और ये मस्कुलर बॉडी किसी बॉडी बिल्डिंग कंपटीशन में हिस्सा लेने के लिए नहीं बनाई, बल्कि ये इनका पैशन है। ये हमेशा अपने इस ब्लैक और मस्कुलर बॉडी की वजह से खतरनाक और डरावने नहीं लगते, बल्कि ये अपने सोशल मीडिया पर ऐसी तस्वीरें भी साझा करते हैं जिसमें ये बहुत ही क्यूट और फ्रेंडली लगते हैं। Number 2, infernal orc. दोस्तों, अब थोड़ा दिल थाम के बैठ जाइए, क्योंकि अब हम आपको जिनसे मिलवाने जा रहे हैं उन्हें देख शायद आपका दिल बाहर निकलकर हाथ में आ जाएगा। जी हां दोस्तों, आपने Lord of the Ring movie में ORC को तो जरूर देखा होगा। अब जरा इन महाशय को भी देख लीजिए। क्यों डर गए ना? इसके लंबे लंबे मुंह से बाहर निकलते हुए दांत और चेहरे पर बने ये अनोखे tattoo देखकर कोई यही कहेगा कि ये आज के जमाने का राक्षस दिखाई दे रहा है। ब्राजील में रहने वाले इस शख्स के बड़े बड़े दांत, इनके tattoo और इनके सर के ऊपर दिख रहे ये सिंग इन्हें काफी डरावने बनाते हैं। अब आपके मन में यह भी सवाल आया होगा कि इनकी फैमिली इनके साथ कैसे रहती होगी। तो दोस्तों, इसमें कोई हैरानी वाली बात नहीं, क्योंकि इनके खुद की वाइफ ही ब्राजील की सबसे बेहतरीन जानी मानी tattoo artist है, जिसने खुद ने अपने चेहरे पर इतने सारे tattoo बनाए और इस शख्स के चेहरे पर इन मोहतरमा ने ही tattoo बनवाए हैं। इनकी बेटी भी अपने फादर के इस लुक को बेहद पसंद करती है और बिना डरे उनसे प्यार भी करती है। इनका यह ट्रांसफॉर्मेशन सच में काबिले तारीफ है। Number 3, doll girl. दोस्तों, बचपन में तो हर कोई क्यूट सी डॉल का दीवाना होता है। आपको आमतौर पर हर बच्चे के हाथ में एक डॉल्स जरूर दिखी होगी, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि बड़े होकर भी खुद एक डॉल बनकर लोगों को डराना सही बात है, है ना? शायद आप समझे नहीं तो जरा इस लड़की को देखिए, जो इसका नाम जैस्मिन बैन है और ये लंदन की एक बेहतरीन डिजिटल आर्टिस्ट भी है। जी नहीं दोस्तों, ये लड़की किसी सर्कस या कॉमेडियन शो के लिए ऐसा मेकअप नहीं करती, बल्कि इसने अपने चेहरे पर डॉल की तरह दिखने के लिए ऐसे टैटूज और डिजाइन कर ली है। दोस्तों, ये किसी हॉलीवुड फिल्म की हॉरर मूवी में दिखाई जाने वाली डॉल की तरह दिखाई देती है। हालांकि जैस्मिन के पिता रॉक म्यूजिशियन और उनकी माता काफी अच्छा ड्रम भी बजा लेती है, यानी इनके माता पिता दोनों म्यूजिक की दुनिया में काफी जानी मानी हस्तियों में से एक है। पर जैस्मिन तो खुद अपनी पहचान बनाना चाहती थी और यही वजह है कि फेमस होने तथा लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचने के लिए उसने अपने चेहरे पर कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट किए और आगे जाकर ये म्यूजिशियन में अपना करियर बनाना चाहती है। वह सब तो ठीक है, लेकिन अगर ये अपने इस लुक के साथ म्यूजिक में आए तो शायद लोगों का म्यूजिक के ऊपर से विश्वास ही उठ जाएगा। Number 4, cyborg. दोस्तों, क्लिप में दिख रहा ये शख्स कनाडा का रहने वाला है। इनका ऐसा रूप देखकर आपको काफी हैरानी हुई होगी। इसने अपना ऐसा अनोखा चेहरा बनाने के लिए 100 से ज्यादा ट्रांसफॉर्मेशन किए हैं। दोस्तों, जैसा कि आप इन्हें देख सकते हैं, इनके सर के ऊपर दो सींग निकल आए हैं, वहीं इनके कान किसी बूढ़े इंसान की तरह नीचे लटक रहे हैं ना, रोंगटे खड़े कर देने वाला ट्रांसफॉर्मेशन। इनकी स्टाइल सिर्फ यही खत्म नहीं होती, बल्कि इन जनाब ने तो अपनी जीभ को भी दो हिस्सों में बांट दिया। ये सब तो ठीक था दोस्तों, लेकिन इन्हें आप चलते फिरते स्टोरेज डिवाइस से आप डोर अनलॉक वेपन खोल सकते हैं। क्यों, समझ नहीं आया ना? आपको बता दें, ये आदमी काफी सारे रहस्य को अंदर छुपाए हुए हैं, भले ही ये दिखाई ना दे पर यह सच है। अब जरा इनके हाथ पर नजर डालिए। आपने क्लिप में देखा होगा कि इसने बिना चाबी और हथियार की मदद से दरवाजा खोल दिया है ना। दरअसल उसके हाथों में सिक्योरिटी डिवाइस लगी हुई है जो इनके घर का दरवाजा खोल सकती है, और इसके अलावा उनके हाथ में डेटा एक्सचेंज डिवाइस भी है जो डेटा का आदान प्रदान कर सकता है और डेटा को स्टोर भी कर सकता है।
नंबर 5, ज़ॉम्बी पंक। दोस्तों, कौन कहता है कि ज़ॉम्बी अब नहीं रहे? अगर आप उन्हें देखना चाहते हैं तो इस आदमी को देखिए। एंडरसन गार्सिया नामक ये शख्स ब्राजील का रहने वाला है, जो खुद को ज़ॉम्बी पंक कहकर बुलाता है। अब जैसा कि आप इसे देख सकते हैं, इसने अपने शरीर के हर एक हिस्से पर कुछ ना कुछ गुदवाया है। अब यह ठीक था, लेकिन क्या दोस्तों आप दूसरों से अलग दिखने के लिए आंखों में tattoo बनाने की सोच भी सकते हैं? जी हाँ, शायद आपके सुनकर ही रोंगटे खड़े हो गए, मेरे भी हो गए, क्योंकि अगर हमारी आंख में थोड़ा सा कचरा भी चला जाए तो हमारी आंखें दर्द से तिलमिला उठती है। तो जरा सोचिए, इन महाशय ने अपने आंखों में ये गुदवा दिया। अब ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन करने में इन्हें काफी तकलीफ भी हुई होगी और tattoo करवाने के बाद इनकी आंखें 10 दिन तक खुली नहीं थी। हालांकि अब ये काफी अच्छी तरह से देख भी सकते हैं, लेकिन इनका ये लुक देखकर जाहिर है एक आम इंसान थोड़ा डर जरूर जाएगा। इसी वजह से अधिकतर लोग इनसे दूर रहने लगे, जो इन्हें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। फिर इन्होंने बानों बजाकर लोगों का ध्यान अपनी ओर खींचा और लोगों में जाकर उन्हें हंसते खेलते हुए अपना लुक दिखाकर उसका मनोरंजन किया। Extreme body artist. दोस्तों, लोगों के शौक भी कितने अजीबो गरीब होते हैं। शौक शौक में ही लोग कुछ भी कर जाते हैं जो बाद में उनके लिए खतरा बन जाता है। उन्हीं शौकीन लोगों में से एक नाम ये भी है जिन्हें देखकर भूत भी डर जाए। दुनिया में कई लोग अपने आप को फेमस करने के लिए कई तरह के हथकंडे अपनाते हैं, फिर चाहे वह अपने पूरे शरीर पर tattoo गुदवाना हो या फिर शरीर के नाजुक अंगों में धातु को पहनकर। लेकिन जर्मनी में एक लड़के ने इससे भी अजीब और गरीब करतूत कर डाली। 23 साल के जॉयल मैकलर ने अपने गालों को ही काट कर दोनों और 36 mm के छेद कर डाले, जिसके चलते जॉयल मैकलर के दांतों का साइड भी दिखता है, जिसे देखकर कोई भी डर सकता है। इनके बहुत सारे दांत भी आपको नजर आ रहे होंगे। सोचने की बात तो यह है कि ये खाना कैसे खाते होंगे, क्योंकि खाते समय तो इनका आधा खाना दूसरे छेद से नीचे गिर जाता होगा ना। जॉयल मैकलर सोशल मीडिया पर बॉडी मोड इन पंक के नाम से फेमस है। जॉयल के बारे में सबसे पहले जानकारी ऑस्ट्रेलिया के अखबार डेली गार्डियन से चली थी। उसने अपने ऊपर इस तरह के प्रयोग 13 साल की उम्र से करने शुरू कर दिए थे। जॉयल मैकलर ने अपने इन अनोखे गालों को कोई नाम नहीं दिया। जब जॉयल मैकलर से इस बारे में पूछा गया तो वह बोला कि आप इन्हें श्रेष्ठ ऑन बिग चिक्स कह सकते हैं। यही नहीं, जहरीले अजगरों के साथ खेलना जॉयल मैकलर के बाएं हाथ का खेल है। तो दोस्तों, आपको इन अजीबो गरीब लोगों में से कौन सा इंसान सबसे ज्यादा खतरनाक लगा, हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करेगा, शेयर करेगा ज्यादा से ज्यादा लोगों तक। और ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस को यूट्यूब पर देखने के लिए नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक दी गई है, जिसके ऊपर क्लिक करके हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलेगी सबसे पहले। धन्यवाद।